आपने एक कहावत बहुत अच्छी से सुनी होगी कि सौ रूगों की एक दवा तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रहे हूं एक ऐसा मास्क जिसको लगाने से आपके चेहरे के सारे प्रॉब्लम्स दूर हो जाएंगे जैसे एकने या पिंग पल्स ब्लाक हैड्स या फिर आपके और प्रॉब्लम्स या फिर ड्राइ स्कीन की हो या फिर जहरे पर आपके कहीं भी डर्लेस दिख रहा हो या फिर आपका अनिवेंट टोन की समस्या हो तो वह सारा प्रॉब्लम्स एक मास्क से खतम हो जाएगा वह है एक्टिवेटेद चार्कॉल तो आज मैं बताऊंगे तो यह बहुत ही बहुत ही बेनिफेसियल मास्क है जिसको आप लगाएंगे तो आपको अंतरपता चलेगा तो चलिए मैं आज का यह वीडियो यहां स्टार्ट करती हूं तो इसके लिए सबसे पहले हम अपने चेहरे को क्लीम करेंगे तो क्लीम करने के लिए आपको बताईए मैं सबसे ज्यादा रॉव मिल्क और हल्दी पॉडर को प्रेफा करती हूं इसके लिए सबसे पहले हम लेंगे रॉम मिल्क यह हम ने यहां पे रॉम दख लए अब हमगे थोड़ा सा भल्डी पॉडर मिलाएंगे इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद किसी भी कॉटन पैट से या फिंगर टिप से इसको पूरे चेहरे पे अपलाई कर ले और सुखने के लिए थोड़ी देर छोड़ते स्क्रब करने के लिए स्क्रब के लिए शुगर यूज़ कर रही हूँ किसी भी चीज से क्रश कर लें फिर यूज़ करें डिरेक्स शुगर को नहीं यूज़ करते हैं वरना यह थोड़ा रफ होता है इसकी इन के लिए फिर हम इसमें थोड़ा सा लेमन जूस मिला रहे हैं अब इसको आपकर अच्छे सेमिक्स करकर पुरे चेहरे पर दीरे-से चार मीनाट तक स्क्रब करें प्रब करने के बाब आप यह एक्टीवेटेड चार्कॉल फेस पैक फिल लगा लें अब लास्ट में हम चारकुल फैक बना रहे हैं इसके लिए हम एक्टिवेटेद चारकुल ले लेंगे इसमें हम थोड़ा सा मुलतानी मिटी अपने हिसाब से मिला लेंगे आप चाहे तो मुलतानी मिटी के जगह पे ओट्स भी डाल सकते उसके बाद इसको मैं रोज वाटर से मिक्स कर रही हूँ इसको आप अच्छे तरह से मिक्स करके अपने पूरे चेहरे पर अप्लाइ कर लें यह एक्टिवेटेद चारकुल क्या करता है कि जितने भी चेहरे के डर्ट, टॉक्सिन, या हैवी मेंटल या कोई भी केमिकल या कोई भी पोईजन रहता है तो वो उसक एक ही दिल लगा है होता क्या है कि जब आप बार बार इसको लगाएंगे तो यह क्या करता है ने कि आपके चेहरे के जित्ते भी नेजरल ओईल या मॉस्चर है यह इसको एब्जॉब कर लेता है इसलिए हमेशा ध्यान रहे हैं कि हपते में एक ही बारे पिसको यूज करें यह एक्टिवेटे चार्कुल मैंने ओनलाइन मंगा है अगर आपके पास ना हो तो आप भी ओनलाइन मंगा सकते हैं जिसका मैंने लिंक ड्रिस्क्रिप्शन में डाल दिया है यह फेस मास्क अपला करने के बाद 15 मिनट तक आप इसको सूखने चोलते हैं इसको अच्छे से आप यह